आज हम इस वीडियो नाइन जी में LESSON EXERCISE के क्वेश्चन फाइव और क्वेश्चन सिक्स सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन फाइव है, the cost of journey by bus to cover 150 kilometre is 75 rupees, find the cost of 200 kilometre journey. ठीक है, तो 200 किलोमीटर जर्नी का आपको प्राइस निकालना है, फाइंड करना है और आपको 150 किलोमीटर जर्नी का प्राइस आपको दिया है, कितना है, 75 रुपीज़ है। ठीक, तो कहने का मीन्स ये है, एक बस है और वो बस से 150 किलोमीटर जाती है तो उसमें कॉस्ट कितनी लगती है, 75 रुपीज़। अगर वही बस 200 किलोमीटर जाती है तो कितना कॉस्ट आएगा। तो क्वेश्चन सिंपल है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस हमने सॉल्व किए हैं, ठीक है, एक नहीं दो नहीं दस ही क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। ठीक, तो इस टाइप के क्वेश्चन में करते क्या हैं, सबसे पहले क्या करते हैं कि आप वन थिंग्स या वन आइटम्स का प्राइस निकाल लें या वन किलोमीटर की डिस्टेंस का प्राइस निकाल लें। उसके बाद जितने फाइंड करवा रहे हैं, जिस, जो भी नंबर्स है उस नंबर्स की जो आया है आंसर हमारा, उससे उसकी मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, जैसे हम आपको बताएँ, जैसे एग्जांपल्स के तौर पर कि फाइव पेन्स का प्राइस कितना है, फिफ्टी रुपीज़ है, तो फाइव की फिफ्टी में डिवाइड करेंगे फाइव से तो टेन रुपीज़ आ जाएगा। ठीक है, तो अगर आपसे अब टेन रुपीज़ एक पेन का आपको पता चल गया तो अब आपसे टू का पूछ रहा है तो टेन मल्टीप्लाई टू कर दें, और फोर का पूछ रहे हैं तो टेन इंटू फोर, फाइव का पूछ रहे हैं तो फिफ्टी तो अभी हमने फाइंड किया था। ठीक है, तो इस तरह से है। तो क्वेश्चन सिंपल है कि सबसे पहले आप वन थिंग्स वन आइटम्स का प्राइस निकाल लें या वन किलोमीटर डिस्टेंस जो है उसका प्राइस निकाल लें, उसकी कॉस्ट निकाल लें कितनी है। उसके बाद 200 पूछे, 300 पूछे, 4000 पूछे, 5000, जितने भी पूछे उस नंबर्स की जो हमारा अभी रिजल्ट आया है जस्ट उससे उसकी मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन सिंपल है। तो ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो यहाँ लिखेंगे जो क्वेश्चंस में गिवन है, cost of journey, cost of journey by bus to cover, to cover 150 kilometre, ठीक है, two hundred, no, sorry, 150 kilometre cover करने के कितना लगता है, 75 रुपीज़। क्लियर। अब जो हम क्वेश्चंस में करते हैं जो कि सबसे पहले आप एक किलोमीटर जर्नी का प्राइस निकाल लें आप, कॉस्ट निकाल लें वन किलोमीटर का, तो क्या करेंगे सेवेंटी फाइव अपॉन ये वन फिफ्टी इसके अपॉन में आएगा, तो सेवेंटी फाइव वन जा सेवेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव टू जा वन हंड्रेड फिफ्टी होता है, तो कितना आएगा इसका रुपये, इसका rate one upon two. Clear, ठीक। अब हमसे जो क्वेश्चंस में पूछ रहे हैं find the cost of two hundred kilometre journey, तो उसको फिर हम यहाँ निकाल लेते हैं। क्या करना है, दस इस प्रकार the cost of two hundred kilometre journey. अब हमसे टू का पूछे, थ्री का पूछे या फाइव का पूछे, कितना भी किलोमीटर का पूछे हम आसानी से कर सकते हैं। टू हंड्रेड की इससे मल्टीप्लाई कर देंगे आप, कितना आएगा हंड्रेड, तो हंड्रेड रुपीज़। क्वेश्चन सिंपल है, ठीक है, और क्वेश्चन इतने सिंपल हैं कि बहुत। तो यही है कि क्वेश्चन आपको सेल्फ सॉल्व करना है, ठीक है, तो अच्छे से सॉल्व कीजिए। अब इसका क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है वो आपको सेल्फ सॉल्व करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स भी इजी है, ठीक। तो अगर आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करने में कोई किसी तरह कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, तो आप हमसे पूछिए। एक बात और, कुछ स्टूडेंट्स यानी कि सेवेंटी परसेंट स्टूडेंट्स का अभी तक मेरे पास होमवर्क नहीं आया है चेक कराने के लिए, सर मैंने होमवर्क किया है चेक कीजिए। क्यों? मैंने क्वेश्चंस वन कराया, क्वेश्चन टू आपको होमवर्क में दिया, क्वेश्चन थ्री कराया, क्वेश्चन फोर होमवर्क में दिया, क्वेश्चन फाइव कराया अभी जस्ट अभी ये क्वेश्चन जो क्वेश्चन सिक्स मैंने आपको होमवर्क में दिया। लेकिन जो क्वेश्चंस मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूँ उसे सॉल्व कीजिए और सॉल्व करने के बाद मुझसे चेक कराइए, सर मैंने ये सॉल्व किया है, क्या ये सही।